हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope अपने अपने घरों में ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं हूं tayaba, आप देख रहे हैं tayaba creativity। चलिए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start. आज हम बनाने वाले हैं chicken roast. Chicken roast बनाने के लिए ऑब्वियसली चिकन ही चाहिए होगा। एक होल चिकन ले लेंगे। होल चिकन को हम एट पीस में डिवाइड कर लेंगे और उसमें जितना बोन पीस वगैरह जो भी बोन बोन पीस होगा उसे साइड में कर लेंगे और जो बोन लेस होगा उसे हम ले लेंगे, वही हमें चाहिए होगा। ठीक है, जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रही हूँ उसी तरीके से आप लोग भी बोनलेस को कट कर लेंगे। कट यहाँ पे मैं चिकन के पीस में कट लगा रही हूँ। कट इसलिए लगा रही हूँ ताकि मसाला उसके अंदर चला जाए और जब मसाला उसके अंदर चला जाएगा तो चिकन टेस्टी बनेगी। ठीक है, तो इसलिए हम ऐसे सीधे में नहीं कट लगाएंगे, थोड़ा तिरछा में कट लगाएंगे। तिरछे में इसलिए कट लगाएंगे ताकि हम लोग का चिकन का पीस खुल ना जाए, गोश्त खुल जाता है ना, तो वो ना हो इसलिए। अब मैं यहाँ पे तीन से चार लेमन ले लेंगे और उसका जूस अच्छी तरह से इसे निचोड़ के निकाल लेंगे हम और चिकन में मिक्स करके रख देंगे, क्योंकि लेमन चिकन के अंदर हम लेमन का सारा जूस डाल देंगे। मुझे यहाँ लग रहा है कि मुझे और थोड़ा सा लेमन के जूस का ज़रूरत है, तो इसलिए मैं और थोड़ा जूस ऐड करूँगी। अगर आपको लगे कि नहीं इनफ है तो फिर ठीक है, इनफ है, आप यहाँ पे अपने तरीके से देख लेंगे। ठीक है, देखिए मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। मुझे ज़रूरत है यहाँ पे एक और लेमन मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मैं एक और लेमन ऐड करके फिर आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे हम एक स्ट्रेनर ले लेंगे और हम चिकन उसमें निकाल लेंगे। जी हाँ, आपने सही सुना, हम लेमन के जूस में जो चिकन को डाल कर रखे थे ना, अब अब हम उसे स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेनर से अच्छी तरीके से सारा लेमन का जूस उससे निकल जाए तब तक हम उसे स्ट्रेन करने के लिए रख देंगे। चलिए अब हम इसे रख देते हैं। देखिए सब जूस नीचे आ गया है ना, और भी निकलता रहेगा। हम इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। हम अब मसाले की तैयारी करते हैं। ये सारा मैंने गरम हम इन मसालों को पहले गरम कर लेंगे। गरम करने से ये होता है कि इसकी जो अपनी अपनी एक स्मेल होती है, अपना अपना एक टेस्ट होता है, वो सब निकल के बाहर आता है। हमारे मसालों में, में मिक्स होके एक दूसरे से जल्दी मिक्स हो जाता है, मिक्सी में जल्दी पीस जाता है गरम होने के वजह से। और वो अपना अपना एक स्मेल, अपना अपना एक टेस्ट, वो सब कुछ निकालता है। तो इसलिए इसे गरम करना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो गरम कर सकते हैं, ना चाहें तो ना कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप Garam Masala को पहले गरम कर लीजिए, फिर मिक्सी में डाल के इसका पेस्ट बना लीजिए, और सॉरी पाउडर बना लीजिए। देखिए मैं जिस तरह दिखा रही हूँ वीडियो में, आप उसी तरह करेंगे। और हाँ, मैं यहाँ पे आप सबको एक और बात कहना चाहती हूँ। आप लोग तो वीडियो पूरा दे, देख लेते हैं लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। तो पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, फिर वीडियो आगे देखना। और हाँ, एक प्यारा सा कमेंट भी कर देंगे तो मुझे आप सबके कमेंट पढ़ने में भी बहुत मज़ा आता है। अब हम यहाँ पे ये सारे मसाले, इन सारे मसालों के नाम, क्वांटिटी मैंने सब कुछ डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए ना। यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है, उसके अंदर सारे मसालों को डाल रही हूँ। पहले हम सारे मसाले एक बोल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक दूसरे के साथ में पूरी तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए, ठीक है। मैं ये कर लेती हूँ फटाफट से, आप लोग वीडियो में देखते रहिए, इसी तरीके से कर लेना, ठीक है। ओके, मैं फटाफट करके फिर आपको बताती हूँ कि आगे क्या करना है। यहाँ पे मैं एक चीज़ आप लोगों को दिखाना भूल गई हूँ, वो है अंडा। एक अंडा इसमें तोड़ लेके उस अंडे को इसी मसाले में ही मिलाना है। अच्छी तरीके से अंडे के साथ में पूरी मसाला मिला, पूरे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। फिर हम स्टार्ट करेंगे चिकन की मालिश करना, वो भी मसालों से, ठीक है। चलिए हम चिकन की मालिश करते हैं मसालों से। देखिए ऐसे आराम आराम से बड़े प्यार से चिकन की मालिश हो रही है यहाँ पे। चलिए मैं जब तक चिकन की मालिश करती हूँ, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक कमेंट भी कर दीजिए। चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। जिस तरह मैं कर रही हूँ ना, आप लोग इसी तरह करना, ठीक है। अब मैं फटाफट इसकी मालिश कर लेती हूँ। मालिश करने के बाद मैं फिर दिखाती हूँ कि क्या करना है।
अच्छी तरीके से मालिश करने के बाद में हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। हम इसे रेफ्रिजरेटर में रखेंगे, ना ही फ्रीज़र में, ओके? रेफ्रिजरेटर में रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए इसे आराम करने देंगे, क्योंकि इतनी मालिश हुई है तो दर्द हो गया होगा, इसलिए आराम करना ज़रूरी है ना। फिर हम एक पैन ले लेंगे, पैन के अंदर ऑयल डाल लेंगे। ऑयल ऑयल की भी क्वांटिटी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। एक एक पीस उठाएँगे, ऑयल में छोड़ देंगे। देखिए जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आपको इसी तरह करना है। हमें इसमें एक साथ में बहुत सारा नहीं डाल सकते, इसमें एक साथ में दो या तीन ही डालेंगे, चार भी डाल सकते हैं। वो आपकी पैन का स्पेस के, आपके फ्राई पैन के अंदर कितना स्पेस है, वो कितना एक साथ में अगर चार पाँच छः सब कुछ ले सकता है तो वो आप अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। मेरे फ्राई पैन के अंदर चार, अब इसके अंदर चार मैंने डाल दिया। डालने के बाद में हम इसे ढक के छोड़ देंगे कुछ देर के लिए, धीमे आंच में रख देंगे। कुछ देर के बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसका कलर कैसा आया है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। ओहो, आप खुद ही देख लीजिए, अब मेरे मुंह में तो पानी ही आ गया। देखिए कितना अच्छा कलर आया है अच्छे से। ये अभी ये पूरी तरीके से हुआ नहीं है, इसमें इसको होने में कम से कम 20 से 25 मिनट लगता है। एक साइड का थोड़ा थोड़ा इसको बार बार बीच बीच में चेक करना ज़रूरी होता है कि ये कहीं किधर से लग ना जाए। देखिए मैं धीरे से इसे पलटा रही हूँ, इसको एक साइड से पलटा के फिर दोबारा मैंने ढक के रख दिया। चलिए ये देखिए अब ये हो चुका है। अब मैं इसे एक बोल में निकाल लूँ, अच्छे से एक बोल में निकालेंगे आराम आराम से। मैं यहाँ पे आप सबसे एक और बात कहना चाहती हूँ, आप लोग वीडियो तो पूरा देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स लोगों के फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much video पूरा देखने के लिए और आप लोग मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। आपके अच्छे अच्छे कमेंट पढ़ के मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हैं वीडियो कैसा लगा, मेरी कमियां खामियां सब बता सकते हैं आप लोग मुझे। प्लीज़ गाइस मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you video पूरा देखने। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए।